Hello guys, technical IND YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। गाइस आज के इस वीडियो पर मैं आपको एक 775 DC Motor से एक काफ़ी Powerful Water Pump बनाकर दिखाऊंगा और इस वाटर पंप को यूज़ करके आप बाइक धो सकते हो या फिर किसी भी बड़े वाले कूलर के अंदर इस वाटर पंप को फिट करके यूज़ कर सकते हो। काफ़ी पावरफुल है, कहीं पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। पौधे वगैरह में पानी देने के लिए इस पंप को यूज़ कर सकते हो। ये जो वाटर पंप है ये आपका कभी ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसका पंप काफ़ी दूर में रहेगा और मोटर काफ़ी दूर में रहेगा, इसलिए इस मोटर के अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो ये वाटर पंप जो है आप आसानी से इस वीडियो को देखकर बना सकते हो। तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना और अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना। तो फिर चलिए फटाफट इस वाटर पंप को बनाते हैं। गाइज वाटर पंप बनाने के लिए आपको सबसे पहले इस टाइप का एक खाली टीन का डब्बा ले लेना है। यहाँ पर आप एक ऑयल पेंट का डब्बा भी यूज कर सकते हैं छोटा सा। मेरे पास ये खाली डब्बा पड़ा हुआ था तो मैं इसी को यूज कर रहा हूँ। इसके बाद गाइज इस टीन के डब्बे का इस साइड वाले हिस्से को हमें राउंड करके काट लेना है। तो चलिए कटर की मदद से इसको फटाफट काट लेते हैं। गाइज टीन जो है कटिंग करने के बाद काफी ज्यादा शार्प हो जाता है, उंगली वगैरह कट सकता है। तो यहाँ पर आपको सेफ्टी के साथ इसे बिल्कुल राउंड करके काट लेना है इस टाइप से। अब गाइस इस डिब्बे का हमें इस साइड वाले हिस्से में एक सेंटर पे एक छोटा सा होल करना है। गाइस आप कोई से भी नोकीली चीज से इस होल को कर सकते हैं। काफी छोटा सा इस टाइप का एक होल कर लेना है और इसके बाद गाइस साइकिल का एक स्पोक लेना है और उसमें जो ये नट लगा रहता है इसे आपको खोल लेना है और इस नट को डिब्बे के अंदर साइड से होल में फिट कर देना है। और इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर सोल्डिंग कर देना है सोल्डिंग आयरन की मदद से। गाइस ये जो नट है आपको बिल्कुल सीधा करके सोल्डिंग करना है और सोल्डिंग करने के बाद आपको बढ़िया से क्लीन करके देख लेना है, इसके साइड पे लीकेज वगैरह नहीं रखना है। इसके बाद गाइस साइकिल स्पोक को 15 सेंटीमीटर मेजरमेंट करके आपको प्लायर की मदद से कट कर लेना है और स्पोक को आपको इस नट के अंदर से डाल देना है और घुमा कर देख लेना है, फ्रीली घूमना चाहिए। अब गाइस स्पोक शाफ्ट के आगे में हमें एक इंपेलर बनाकर लगाना पड़ेगा, तो उसके लिए एक टीन का सीट ले लेना है और कंपास के मदद से गोल सर्कल मार्किंग करके आपको कैंची से राउंड करके कटिंग कर लेना है इस टाइप से। और गाइस इस राउंड पीस का जो डायमीटर है इसे आपको इस डिब्बे के डायमीटर से छोटा रखना है ताकि इसके अंदर फ्री घूम सके ये राउंड पीस। अब गाइस इस राउंड पीस के ऊपर हमें छोटा छोटा ब्लेड लगाना पड़ेगा, तो उसके लिए गाइस आपको दो सेंटीमीटर चौड़ा एक लंबा टीन का पीस कटिंग कर लेना है कैंची से इस टाइप का। इसके बाद गाइस इस लंबे पीस को राउंड पीस के सेंटर से रखकर साइड से मार्किंग कर लेना है और कैंची से काट लेना है। तो इस तरीके से आपको चार पीस टोटल कट कर लेना है और उसके बाद इस पीस को आपको हल्का हल्का बेंड कर लेना है इस टाइप से। सभी को यहाँ पर बराबर करके आपको बेंड करना है। तो यहाँ पर टोटल चार ब्लेड रेडी हो चुका है। अब एक एक ब्लेड को इस राउंड पीस के ऊपर इस तरीके से रखकर सोल्डिंग करना होगा, लेकिन ये ब्लेड बार बार गिर जा रहा था तो उसके लिए यहाँ पर मैं एक खराब स्पीकर ले लिया हूँ और इसके मैग्नेट पर ये राउंड पीस को चिपका देता हूँ इस टाइप से और उसके बाद ब्लेड को इस राउंड पीस के ऊपर एक एक करके चिपका देता हूँ। गाइस इन चारों ब्लेड का जो दूरी है उसे आपको बराबर रखना है और उसके बाद सोल्डिंग आयरन की मदद से चारों ब्लेड को बढ़िया से यहाँ पर सोल्डिंग कर देना है। मैग्नेट की वजह से ये ब्लेड हिल डुल नहीं रहा है, काफी मस्त यहाँ पर आप सोल्डिंग कर सकते हैं इस तरीके से। और गाइस यहाँ पर चारों ब्लेड को थोड़ा सा ज्यादा सोल्डिंग वायर डालकर आपको सोल्डिंग करना है। तो यहाँ पर हमारा इंपेलर रेडी हो चुका है। अब गाइस इस इंपेलर को हमें इस शाफ्ट के साथ में कनेक्ट करना है, तो उसके लिए आपको इस इंपेलर के सेंटर पे एक छोटा सा होल कर लेना है और उसके बाद इस शाफ्ट को इस होल के अंदर से इस तरीके से डाल देना है और इस जगह पर हल्का सा सोल्डिंग करके इस शाफ्ट को रोक लेना है। और इसके बाद साइकिल स्पोक का और एक नट लेना है और इस स्पोक के आगे में आपको टाइट कर देना है और बढ़िया से टाइट करने के बाद स्पोक के साथ नट को सोल्डिंग कर देना है और नट के साथ में इन चारों ब्लेड को सोल्डिंग कर देना है। तो यहाँ पर सेफ्ट के साथ इंपेलर जो है बढ़िया से सोल्डिंग हो चुका है और पीछे से ये सेफ्ट को रोकने के लिए जो सोल्डिंग कहते हैं इसे आपको काट कर हटा देना है। और साथ ही इस इंपेलर को बढ़िया से यहाँ पर क्लीन कर लेना है। सभी जॉइंटों को बढ़िया से ब्रश से आपको जो है क्लीन करके साफ कर लेना है इस टाइप से। अब गाइस हमें इस इंपेलर पे कलर कर देना होगा ताकि पानी से जो है जंग वगैरह ना लगे। तो इस तरीके से आपको कलर कर लेना है। तो यहाँ पर ब्लू कलर किया हूँ, देखने में काफी बढ़िया लग रहा है। अब गाइस इस इंपेलर को इस डिब्बे के अंदर फिट करके एक बार देख लेते हैं। तो देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पर फ्री घूम रहा है मस्त तरीके से। इसके बाद गाइस आउटलेट निकालने के लिए यहाँ पर एक होल करना पड़ेगा। तो चलिए इंपेलर को साइड में रख देते हैं और कैंची की मदद से इस जगह पर आपको इस तरीके से कट करके एक होल कर लेना है। अब गाइस इस होल में हमें एक पाइप लगाना पड़ेगा आउटलेट के लिए। तो यहाँ पर मैं एक टीन का सीट ले लिया हूँ और मार्कर के ऊपर इस तरीके से रखने के बाद इस सीट को इस तरीके से रोल कर लेना है। तो यहाँ पर एक पाइप टाइप का बन चुका है। अब एक्स्ट्रा पीस को काट कर हटा देते हैं और इस जॉइंट को यहाँ पर आपको सोल्डिंग कर लेना है। तो चलिए फटाफट मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइस बढ़िया से सोल्डिंग हो चुका है। अब गाइस इस पाइप को हमें इस होल में यहाँ पर फिट कर देना है, लेकिन यहाँ पर गैप आ रहा है तो उसके लिए आपको इस टाइप से टेपर करके कट कर लेना है इस पाइप को। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं काफी अच्छे से फिक्स हो रहा है, गैप वगैरह नहीं आ रहा है। तो चलिए इस पाइप को यहाँ पर बढ़िया से सोल्डिंग कर देता हूँ। गाइस अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दो। आपको अगर कुछ पूछना है तो इस वीडियो के नीचे कॉमेंट करके पूछ सकते हो और साथ ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। तो इस तरीके से आपको पाइप को बढ़िया से सोल्डिंग कर देना है, लीकेज यहाँ पर नहीं रखना है आपको बिल्कुल भी। अब गाइस इसके अंदर में हमें कलर कर देना होगा ताकि पानी से जंग वगैरह ना लगे। तो इस तरीके से आपको पूरा कलर कर देना है अच्छे से। तो यहाँ पर इसका कलर सूख चुका है। अब इसके अंदर इस इंपेलर को डाल देना है इस तरीके से और उसके बाद एक छोटा सा नट लेना है इस सेफ्ट के अंदर डालने के बाद यहाँ पर सेफ्ट के साथ में इस नट को सोल्डिंग कर देना है ताकि इंपेलर घूमने के टाइम बाहर ना निकले इस तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफी मस्त घूम रहा है। अब इस इंपेलर को घुमाने के लिए आपको एक 775 DC Motor ले लेना है। ये 12 वोल्ट पर काफी हाई स्पीड पर घूमता है। तो इस मोटर को हमें इस सेफ्ट के साथ में कनेक्ट करना है, लेकिन उससे पहले आपको इस टाइप का एक कटोरी बना लेना है। इसे बनाना काफी सिंपल है। एक राउंड पीस काट लेना है और साइड से एक लंबा वाला पीस को राउंड करके इस तरीके से सोल्डिंग करके मैं जोड़ दिया हूँ। तो इस टाइप का आपको एक बना लेना है और इसके सेंटर पे हमें मोटर फिट करना है। तो उसके लिए एक होल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं होल कर लिया हूँ। अब इस मोटर को हमें इस तरीके से यहाँ पर लगा लेना है। यहाँ पर गाइस मोटर के मैग्नेट की वजह से ये कटोरी मोटर के साथ चिपक चुका है। अब गाइस दोनों सेफ्ट को आपस में जोड़ना होगा। तो उसके लिए इस तरीके का आपको एक कॉपर का पाइप ले लेना है और इन दोनों को आपस में कुछ इस टाइप से जोड़कर सोल्डिंग कर देना है। लेकिन उससे पहले दोनों सेफ्ट को फाइल से घिसकर रफ कर लेना है। इसे आपका सोल्डिंग जो है काफी मजबूती से पकड़ेगा। और गाइस दोनों सेफ्ट को बिल्कुल सीधा करके सोल्डिंग करना है, नहीं तो मोटर घूमने के टाइम काफी ज्यादा वाइब्रेशन होगा। तो इस टाइप से दोनों सेफ्ट को आपस में कनेक्ट कर लेना है। अब गाइस आपको साइकिल स्पोक ले लेना है चार पीस और इसमें से एक स्पोक को इस टाइप से रखना है और यहाँ पर थोड़ा सा निकाल कर रखना है बाहर की तरफ स्पोक को और यहाँ से आपको स्पोक को कट कर लेना है। तो इसी मेजरमेंट का चारों स्पोक को आपको कट कर लेना है और सभी स्पोक को इस टाइप से आपको जो यहाँ पर रखकर सोल्डिंग कर देना है। गाइस सोल्डिंग करने के टाइम मोटर और पंप को बिल्कुल सीधा रखना है और उसके बाद चारों स्पोक को बराबर दूरी पर आपको सोल्डिंग कर देना है मोटर और पंप में इस टाइप से। इसके बाद गाइस मोटर यहाँ पर बिल्कुल फ्री है, तो इसको लॉक करने के लिए हमें यहाँ पर सोल्डिंग करके रोकना पड़ेगा। तो मोटर को मैं डायरेक्ट इस कटोरी के साथ में सोल्डिंग कर दे रहा हूँ, कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पर सोल्डिंग कर देना है। तो यहाँ पर मोटर काफी अच्छे से फिक्स हो चुका है। अब चलिए मोटर को चलाकर एक बार देखते हैं वाइब्रेशन होता है या नहीं। तो इसे चलाने के लिए मैं ट्वेल्व वोल्ट का पावर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर गाइस मोटर घूमना स्टार्ट हो चुका है, इंपेलर काफी फास्ट घूम रहा है, वाइब्रेशन बिल्कुल भी नहीं है। दोनों सेप्ट को मैं बिल्कुल सीधा सीधा जोड़ा हूँ, इसीलिए वाइब्रेशन नहीं हो रहा है। अब गाइस इस पंप के इस साइड पे हमें कवर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर टीन के सीट से मैं एक राउंड पीस कट कर लिया हूँ और उसके बीच में होल किया हूँ पंप के अंदर पानी जाने के लिए। और उस होल में आपको इस टाइप का एक रिंग बनाकर लगा देना है और इसे बढ़िया से सोल्डिंग कर देना है। तो यहाँ पर गाइस सोल्डिंग हो चुका है। अब इस राउंड पीस को पंप के इस साइड पर लगाकर इसे भी सोल्डिंग कर देना है। तो चलिए बढ़िया से मैं इसे सोल्डिंग कर लेता हूँ। गाइस इस वाटर पंप को बनाने में आपको थोड़ा सा ज्यादा सोल्डिंग वायर खर्च करना पड़ेगा, लेकिन काफी मजबूत वाटर पंप बनेगा। तो यहाँ पर गाइस सोल्डिंग हो चुका है। अब गाइस सभी ज्वाइंटों को बढ़िया से आपको क्लीन कर लेना है। जितना भी सोल्डिंग का ज्वाइंट है सभी को आपको अच्छे से क्लीन कर लेना होगा। बढ़िया से क्लीन करके इसको साफ कर लेना है। गाइस इसे साफ करने के लिए आपको हल्का सा केरोसिन लगा लेना है और उसके बाद ब्रश से घिस देना है। तो इस तरीके से आपका जो है क्लीन हो जाएगा। अब गाइस इसका पूरा बॉडी को मैं कलर करने वाला हूँ, क्योंकि ये पूरा बॉडी जो है मेटल का है और मेटल पानी के अंदर रहेगा तो जंग पकड़ लेगा, तो इसलिए कलर करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर मैं ब्लू कलर किया हूँ, देखने में काफी अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब इस वाटर पंप को टेस्टिंग करने के लिए स्टूडियो के बाहर लेके चलते हैं। तो यहाँ पर गाइस मैं बाहर आ चुका हूँ और इस वाटर पंप को चलाने के लिए इस बैटरी का यूज करूंगा। ये एक ट्वेल्व वोल्ट सेवन एच का बैटरी। तो यहाँ पर मैं एक बाल्टी पानी ले लिया हूँ। तो चलिए बैटरी के वायर को मोटर के साथ कनेक्ट करते हैं। पॉजिटिव वायर को मैं लगा दिया हूँ, अब नेगेटिव को बाद में लगाऊंगा। पंप को पानी के अंदर डालने के बाद नेगेटिव को लगाऊंगा। तो देख सकते हैं काफी ज्यादा झटका मार रहा है और प्रेशर काफी ज्यादा है। चलिए गाइस इस पंप के आउटलेट पर मैं ये वाला पाइप लगा लेता हूँ। इस पाइप की मदद से पानी थोड़ा और दूर तक फेंक पाएगा। तो चलिए इसको फटाफट लगा लेते हैं। और इस 775 मोटर को आप 24 वोल्ट पर भी चला सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर 12 वोल्ट से चलाकर दिखा रहा हूँ। 24 वोल्ट पर इससे भी ज्यादा आपको प्रेशर मिलेगा। तो यहाँ पर गाइस मैं पंप को पानी के अंदर डाल दिया हूँ और मोटर पानी से काफी ऊपर है, तो इसलिए मोटर के अंदर पानी जाने का कोई चांस नहीं है। और इस वाटर पंप को आप किसी भी बाल्टी के अंदर क्लैंप लगाकर फिक्स करके यूज कर सकते हैं, या फिर बड़े वाले डब्बे के अंदर इस वाटर पंप को फिट करके यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको मैं बाइक धोकर दिखा रहा हूँ, वायर थोड़ा सा हिल जा रहा है तो अच्छे से लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर गाइस काफी ज्यादा प्रेशर है और बाइक को मैं अच्छे तरीके से यहाँ पर धो पा रहा हूँ। गाइस पानी का प्रेशर जितना ज्यादा रहेगा बाइक धोने में उतना ही मजा आएगा। तो ये प्रेशर काफी ज्यादा है। और गाइस इस पंप से आप जो है पौधे वगैरह में भी पानी दे सकते हैं। तो गाइस इसका प्रेशर जो है काफी मस्त है। आप गाइस इस वाटर पंप को 12 वोल्ट या फिर 24 वोल्ट के किसी भी अडेप्टर या फिर बैटरी से काफी अच्छे से कहीं पर भी चला सकते हो। और इस पंप को आप कूलर के अंदर भी यूज कर सकते हो, क्योंकि इसका मोटर जो है पानी से काफी ऊपर है, तो इसलिए इसका मोटर जो है कभी खराब नहीं होगा। ज्यादातर वाटर पंप का मोटर जो है पानी के अंदर रहता है और पानी मोटर के अंदर जाने से मोटर जो है बहुत जल्द खराब हो जाता है। लेकिन इस वाटर पंप का जो पंप है ये पानी के अंदर रहता है और मोटर पानी से काफी ऊपर रहता है, तो इस वजह से जो है मोटर इसका खराब नहीं होगा। तो गाइज ये वाटर पंप आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।